तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का मैच नंबर 68 है ना, इस मैच में Kolkata Knight Riders के सामने होगा Lucknow Super Giants. अगर हम यहाँ पे Kolkata Knight Riders की बात करें तो जो इन्होंने 13 मैच खेला उसमें से 6 मैच जीते, 7 मैच हार गए, इनके 12 पॉइंट्स है। लगभग जो इनका किस्सा कहानी है ना वो खत्म हो चुका है, बस एक पॉइंट्स बचा है। अगर केकेआर ये मैच बहुत ही जबरदस्त तरीके से जीते, रन रेट बहुत हाई कर ले, उधर मुंबई अपने मैच हार जाए और आरसीबी भी अपने मैच हार जाए सारे, तो फिर जाके केकेआर का चांस बनता है। मतलब बहुत ही मुश्किल है, लेकिन केकेआर बोलेगा चलो भैया ट्राई तो कर सकते हैं ना। वैसे बहुत ही मुश्किल है चेन्नई, अगर केकेआर जीतता भी तब, तब भी मुझे लगता है बाहर ही हो जाएगा। वहीं Lucknow Super Giants की बात करें, इनको पता है भाई साहब प्ले ऑफ में तो लगभग जगह बनानी तय है। अगर ये मैच जीत गए ना तो हो सकता है ना दूसरे नंबर पर अपनी जगह बन जाए। दूसरे नंबर पर जगह बनने का मतलब ये होगा हार्दिक पांड्या के सामने कुणाल पांड्या की टीम होगी और दोनों भाइयों में से एक टीम सीधा फाइनल में पहुंच जाएगी। लखनऊ सोचेगा यार पिछले साल ही छोटे भाई ने चैंपियन बनाया था, इस बार बड़े भाई चैंपियन बना दे यार। तो लखनऊ तो हर हाल में इस मैच को जीतना चाहेगा, क्योंकि ये मैच जीता तो बहुत ही फायदा होने वाला है किसको, Lucknow Super Giants को। तो भाई साहब हर हाल में तो इस मैच को अपने नाम पे करना चाहेगा। तो आज के मैच में क्या होगा, क्या Kolkata Knight Riders बोलेगा कि हम तुम्हारी पार्टी खराब कर देंगे लखनऊ वाले, या फिर लखनऊ बोलेगा हटो यार हम तो आए हैं तुम्हें अदब से हराने के लिए। आप भी तो ये जानना चाहते हैं ना, तो पूरी वीडियो आप देख डालें। इसके अलावा आप मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको पता है 4-5 मैच बचे हैं आईपीएल के, इन सभी मैचों की जबरदस्त वाली prediction कहां पे मिलेगी, मेरे टेलीग्राम पे, तो जरूर ज्वाइन करें। बस यही चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लेंगे, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पर जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग सबसे पहले अगर हम इनके हेड टू हेड आंकड़ों पे नजर डालें तो इस साल तो इनके बीच में एक भी मैच नहीं खेला गया, लेकिन पिछले साल आईपीएल 2022 में इनके बीच में दो मैच खेले गए थे और दोनों ही मैच Lucknow Super Giants ने Kolkata Knight Riders को पीट दिया था। यानी अभी तक केकेआर ना खाता नहीं खोल पाया किसके, लखनऊ के सामने जीत का। और लखनऊ ने इस बारी वैसा किया, जिन टीमों को हराता है ना वो लगातार हराता रहता है, कहता तुम्हारी बस की बात ना है हमें हराना। तो आज के मैच में क्या होगा, ये जो मैच है ईडन गार्डन कोलकाता के मैदान पर खेला जाएगा। इससे पहले यहाँ के मैदान पर एट्टी टी डोमेस्टिक के मैच खेले गए, जिसमें से 35 मैच में टारगेट डिफेंड हुआ और 50 मैच में टारगेट चेंज हुआ। मतलब ज्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट चेंज होता है ईडन गार्डन्स के मैदान पर। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 177, 177 रन। टारगेट चेंज की बात करें तो 169, एक सौ उनसठ के नीचे स्कोर बनेगा। 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेंज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें तो 185, एक सौ पिचासी प्लस स्कोर बनेगा। 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। वन सेवन 169 से 185 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना मामला तो बराबरी का आ गया, चेंज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग जो यहाँ का सरफेस है ना बिल्कुल फ्लैट है। शुरू में जो तेज गेंदबाज है एक दो ओवर थोड़ा बहुत स्विंग करता नहीं तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है। हाँ, जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है थोड़ा सा उनका बॉल घूमता है, थोड़ा सा वो गेंदबाज जो तेज गेंदबाज थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं, नकल बॉल स्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, उनको भी बस थोड़ा बहुत ही हेल्प मिलता है, क्योंकि यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है ना वो भी 61 मीटर से 71 मीटर की, मतलब छोटी सी बाउंड्री है, पिच भी बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। तो यहाँ पे आपको ना भर भर के रन दिखते हैं। तो जो आज का मैच है ना, मुझे लगता है थोड़ा सा हाई स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ पे पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 51 से 56 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 170 से 185 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो कोलकाता नाइट राइडर्स ने यहाँ पे 79 उन्यासी मैच खेले, जिसमें से 45 45 मैच जीता एंड 34 मैच हार गए। यानी अगर हम यहाँ पे केकेआर की बात करें तो अपने घर में ठीक ठाक परफॉर्मेंस करता है, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त या खतरनाक परफॉर्मेंस नहीं करता है, हम ऐसा नहीं कह सकते, बस ठीक ठाक करता है। मैं दोस्तों Lucknow Super Giants की बात करें तो इस मैदान पर एक मैच खेला था जो पिछले सीजन खेला था, प्ले ऑफ के मैच थे और उस मैच को हार गए थे। मतलब जो लखनऊ की शुरुआत ईडन गार्डन के मैदान पर हुई है ना, वो हार के साथ हुई। तो इस चीज़ को तो बदलना चाहेंगे, क्योंकि बदलना इनके लिए जरूरी होगा। तो क्या बदल पाएंगे आज के मैच में या ना बदल पाएंगे, चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे केकेआर की। अगर नीतीश राणा की बात करें तो बोलेंगे भैया हम कोई चेंज वेंज ना करेंगे, सेम Playing 11 के साथ उतरेंगे, क्योंकि जो इनकी ओपनिंग जोड़ी पिछले एक दो मैचों से रन ना बनाए, चाहे रहमानुल्लाह की बात कर लो या जैसन रॉय की बात कर लो, लेकिन बोले कि इनसे अच्छा कोई ऑप्शन भी तो नहीं है, इन्हीं दोनों को खिलाते हैं। वेंकटेश अय्यर भी मतलब एक मैच में तो शतक आता है या बड़ी पारी आती है तो अगले मैच में बिल्कुल टाइम टाइम फिक्स हो जाते हैं, स्लो बॉलर से रन बनाते हैं। लेकिन नीतीश राणा की बात करें कप्तान और रिंकू सिंह की बात करें तो जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं भाई साहब, मतलब वन मैन आर्मी की तरह अपनी टीम को आगे लेके जाते हैं। अब तो थोड़ा बहुत आंड्रे रसल का भी बल्ला चलने लगा, जरूरत पड़ने पे शार्दुल ठाकुर इनके पास, सुनील नारायण भी है। तो मतलब देखिए तो जो बल्लेबाजी है केकेआर की, हम कह सकते हैं कि आधी अधूरी कहानी सी, मतलब किसी मैच में चलते हैं किसी मैच में नहीं चलते हैं। और गेंदबाजी की बात करें, जो इनकी तेज गेंदबाजी वो थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है, क्योंकि जो एक्सपीरियंस गेंदबाज थे वो उनसे तो उनकी बस की बात नहीं थी, उन, वो तो मैच हरा ही रहे थे केकेआर को। तो वैभव अरोड़ा और हर्षित राणा ने थोड़ा सा संभाला जिम्मेदारी, तो ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। लेकिन शार्दुल ठाकुर साथ में विकेट निकाल रहे हैं, पहले तो इनसे कम गेंदबाजी करवाते थे, अभी करवा रहे हैं तो ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। लेकिन जो इनके स्पिनर्स है, सुयाश शर्मा बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, वरुण चक्रवर्ती अपने चक्रव्यूह में सबको फंसाते लगातार विकेट पे विकेट चटका रहे थे। और सुनील नारायण पहले तो किफायती हो रहे थे, विकेट नहीं मिल रहा था, लेकिन एक दो मैच से सुनील नारायण को विकेट भी मिला। तो जो इनकी तिगड़ी है ना, स्पिन की तिगड़ी, ये जबरदस्त गेंदबाजी कर रही है, जहां की तेज गेंदबाजी थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है। मैं दोस्तों Lucknow Super Giants की बात करें तो मे बी Lucknow Super Giants भी अपने खेमे में कोई चेंज ना करेगा, बोलेगा भैया टीम तो मैच जिता के आई है, नहीं सॉरी एक चेंज करेगा। मुझे लगता है दीपक हुडा की जगह पे ना मनन वोहरा से ओपनिंग कराया जा सकता है, किससे, क्विंटन डिकॉक से, या फिर दोस्तों काइल मेयर्स को लाके और नवीनुल हक को बाहर किया जा सकता है, आवेश खान को खिलाया जा सकता है। ये चेंज होगा तो यही होगा, नहीं तो कोई चेंज ना होगा। Lucknow Super Giants की बात करें तो जो इंडियन बल्लेबाज है उसमें अगर हम आयुष बदोनी की बात करें तो काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन किसी मैच में नीचे बल्लेबाजी करते हैं, किसी मैच में ऊपर बल्लेबाजी करते हैं, इनका कुछ फिक्स नहीं है। प्रेरक माकंड दो तीन मैच खेला, एक मैच में बढ़िया बल्लेबाजी करी, एक दो मैच में फ्लॉप हो गए। बाकी कुणाल पांड्या की बात करें तो एवरेज बल्लेबाजी करी, बहुत अच्छी नहीं कह सकते। दीपक हुडा की बात करें तो सभी मैच में फ्लॉप, या इनके अलावा जिन भी बल्लेबाजों को मौका मिला फ्लॉप। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो लखनऊ सुपर जायंट्स ना पूरी तरह से अपने फॉरेन बल्लेबाजों के ऊपर निर्भर है, चाहे क्विंटन डिकॉक की बात कर ले, काइल मेयर्स, मार्कस स्टोनिस या फिर निकोलस पूरन, जो इनकी विदेशी बल्लेबाज है ना, यही इनके लिए बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं और मैच भी जिता रहे हैं। लेकिन जो केकेआर का मैदान है थोड़ा सा वहां पे, और जो उनकी टीम है थोड़ा सा जो उनकी तिगड़ी गेंदबाज है ना, उससे फॉरेन बल्लेबाज, विदेशी बल्लेबाज फंस सकते हैं, तो थोड़ा सा लखनऊ को इस चीज को सोचना होगा। वहीं अगर हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें तो लखनऊ की जो गेंदबाजी है ना अब बढ़िया चले, क्योंकि मोहसिन खान ने पिछले मैच में जिस तरह से डेथ में गेंदबाजी करी, लग रहा था कि आईपीएल 2022 में जिस तरह से गेंदबाजी कर रहे थे मोहसिन खान इज बैक। बाकी नवीनुल हक को जब जब मौका मिला बढ़िया गेंदबाजी करी। यश ठाकुर भी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, चाहे मिडिल ओवर में गेंदबाजी करवा लो या डेथ में काफी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। बाकी रवि बिश्नोई ठीक ठाक गेंदबाजी कर जाते हैं, बाकी रवि बिश्नोई भी लगातार सभी मैचों में विकेट चटकाना है। कुणाल पांड्या भी ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं, या अमित मिश्रा को जब जब मौका मिला तो बढ़िया गेंदबाजी करी। तो जो लखनऊ की गेंदबाजी है वो बढ़िया है। बल्लेबाजी की बात करते हैं, इंडियन बल्लेबाज उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, लेकिन जो विदेशी बल्लेबाज है वो काफी ज्यादा बढ़िया कर रहे हैं किसके, लखनऊ के लिए। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो केकेआर ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में चार मैच जीता, बस दो मैच हारा, यानी लास्ट के सिक्स मैच में केकेआर ने बढ़िया परफॉर्मेंस करी है यार। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 185, एक सौ पिचासी रनों का, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया होता है। लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें 9.21, जो कि महंगा होता है, यानी जो तेज गेंदबाज है ना वो काफी ज्यादा रन लुटा रहे हैं, तभी तो जो दो मैच हारे ना अपने गेंदबाजों की वजह से ही हारे। वहीं दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स की बात करें तो अपने लास्ट के सिक्स मैच में तीन मैच जीता, तीन मैच हारा, मतलब एक जीत रहे एक हार रहे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन एट्टी एट, एक सौ अट्ठासी रनों का है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.35, 8.35 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना, ये भी काफी ज्यादा बढ़िया होता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें रिजल्ट में बिल्कुल थोड़ा सा जो केकेआर की टीम है लखनऊ से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है वो थोड़ा सा बराबरी का, लेकिन गेंदबाजी एवरेज में जो लखनऊ की टीम है वो केकेआर से बेहतर नजर आ रही है। तो भैया जो ये मैच है ना 68 जो KKR vs LSG के बीच में खेला जाएगा, हमने इसकी सारी एनालिसिस कर डाली। चलो अभी वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, ये जो मैच है कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले यार भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं और आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं यार, तो भाई का सपोर्ट जरूर करें। करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे सारी एनालिसिस करने के बाद दोनों टीमों की बात करें तो मामला मुझे बराबरी का नजर आ रहा है, यानी 50 Kolkata Knight Riders and 50 Lucknow Super Giants. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो मैच है ना कोलकाता नाइट राइडर्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि आपको पता ना आईपीएल में 4-5 मैच बचे हैं, तो इन सभी मैचों की जबरदस्त वाली prediction कहां पे मिलेगी, मेरे टेलीग्राम पे मिलेगी, तो जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू.